गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे और आप सभी को सबसे पहले जय श्री श्याम। तो बड़ी एनर्जी के साथ मैं लग गई हूँ अपने किचन को साफ़ करने के लिए फाइनली। तो अभी आप देख ही सकते हैं कि मैंने आपको पिछले जो अभी डाला है ना थोड़े दिन पहले वीडियो, तो बताया ही था कि मैंने किचन में लगा लिया है वॉलपेपर। तो उसके बाद मेरी किचन ऑलरेडी खाली थी, तो इसको छोड़ने का कोई मतलब था नहीं। अभी जितनी भी सफाई करनी है किचन की मैं अभी एक साथ ही पूरी कंप्लीट कर लूँगी, ताकि कि मेरा किचन का काम जो है फ्री हो जाए। नहीं तो अभी ज़्यादा दिन नहीं है, दिवाली नज़दीक है और मुझे बाकी काम भी करने हैं। तो इससे अच्छा है कि मैं अपनी किचन को आज फ्री कर लूँ जैसे तैसे हिम्मत करके। तो एनर्जी के साथ पूरी लग गई हूँ। और यहाँ पर देखिए मैं झाड़ू लगा रही हूँ सबसे पहले, क्योंकि जितने भी जाले वगैरह हैं उन सबको निकालना बड़ा ज़रूरी है। और जालों का ऐसा है कि आ, आ, तकरीबन दो से तीन दिन में ही जाले वापस से लगने लग जाते हैं। मेरे साथ तो है ऐसा, मैंने देखा है मोस्टली बाथरूम में भी और किचन में जाले बड़ी जल्दी लगते हैं। दो तीन दिन में अगर आप नहीं हटाएंगे ना तो आ, जाले दिखने लग जाते हैं। और यहाँ पर मैंने इसमें थोड़ा सा डिटर्जेंट पाउडर डाला है पानी के अंदर, और उसी से अपनी टाइल्स जो है मेरे किचन की, इनको मैं अच्छे से रगड़ रही हूँ। खिड़की को भी मुझे रगड़ना है। यहाँ पर मैं ये बर्तन स्टैंड को भी साथ के साथ साफ़ कर दूँगी, क्योंकि कि बर्तन स्टैंड को हटा नहीं सकते हैं अभी। और इसकी अच्छी बात ये है इस वाले बर्तन स्टैंड की कि ये ईज़िली साफ़ हो जाता है, क्योंकि इसमें ये जालियाँ बनी हुई हैं, तो जाली की वजह से ना इसको साफ़ करने में इतनी दिक्कत नहीं आती है। तो इसको भी मैं अच्छे से रगड़ रगड़ के जो है साफ़ कर दूँगी। और इसके बाद ना मेरा जो ये आरओ है इसके ऊपर भी काफ़ी ज़्यादा चिकनाई जमी हुई है, तो इस चिकनाई को भी मुझे साफ़ करना है। और जब भी हम किचन में काम करते हैं तो मोस्टली ऊपर की साइड में जो भी चीज़ें होती है ना, उनमें ख़ास तौर से चिकनाई जो है जम ही जाती है। तो उसके ऊपर भी मैंने साफ़ कर दिया था आरओ के ऊपर। और अभी मैं इस खिड़की को रगड़ने लग गई हूँ और मेरी स्पीड ना आ, कम हो गई है, क्योंकि मैं थोड़ा सा थक सी गई हूँ इस टाइम पे। तो मैं इनको रगड़ रही हूँ थोड़ा सा, क्योंकि कि इसमें चिकनाहट है। तो हल्का गर्म पानी करके अगर करेंगे तो शायद जल्दी से निकल जाएगी। मैंने नहीं करा था, मैंने ये गलती कर दी। वही होता है, हमें जल्दी होती है तो हम थोड़ा सा आलस कर जाते हैं। तो थोड़ा सा रगड़ रगड़ के जो है मेरे को साफ़ करनी पड़ेंगी, क्योंकि यहाँ पर जालियों पर काफ़ी ज़्यादा चिकनाहट जमी हुई है। और इतने में ना थोड़ा सा थक गई थी मैं यहाँ पर इस टाइम पर, पर फिर वापस से मैं लगी, क्योंकि कि मुझे निपटाना ही है, क्योंकि कि करना तो आ, अपने को ही है, कोई दूसरा नहीं आएगा साफ़ करने के लिए। और देखिए यहाँ पर इस जगह खिड़की, खिड़की के इस जगह पर ना काफ़ी ज़्यादा चिकनाई जमी हुई है, तो मैंने लोहे वाला जूना लिया है, इसी की मदद से मैं जो है इसको रगड़ रगड़ के साफ़ कर लूँगी। पर फिर भी काफ़ी हद तक जो है मैंने अपनी जालियों को साफ़ कर ही लिया है फाइनली। तो यहाँ पर मैं इसको भी अच्छे से रगड़ लूँगी और अब अच्छे से रगड़ने के बाद मैंने साफ़ पानी वाला पोछा लिया है। तो यहाँ पर साफ़ पानी से मैं जितनी भी सारी पट्टियाँ हैं मेरी किचन की, इनको मैं अच्छे से साफ़ कर लूँगी। किचन की टाइलों को अच्छे से साफ़ कर लूँगी और ख़ास तौर से इस आरओ के ऊपर भी देखिए मैंने ना इसको अच्छे से रगड़ा था पहले, उसके बाद मैं साफ़ पानी से अपने बर्तन स्टैंड को, आरओ को, सबको जो है अच्छे से साफ़ कर लूँगी। खिड़की को भी मैं अच्छे से। तो यहाँ पर मैंने अपने गैस को भी ना अच्छे से धो दिया है।
तो पोंछ लूँगी।
इसके बाद इसकी जितनी भी सारे ये स्टैंड है इनको मैं अच्छे से लगा करके ऐसे इसको आड़ा रख दूंगी ताकि कि पानी जो है जितना भी है निकल जाए और पूरी पट्टी को अच्छे से साफ़ कर लूँगी।
नहीं किसका एक उसका लेता हूँ थंबनेल।
तो किचन ऊपर की साइड से मेरी बिल्कुल साफ़ हो गई है। और यहाँ पर देखिए हमारे भृगु महाराज जी मेरी कितनी हेल्प कर रहे हैं। वो सारे डब्बे मुझे पकड़ा रहा है, वो अपनी जीजी को नहीं लेने दे रहा था पहले, पर बाद में मिष्टी ने भी मेरी बड़ी हेल्प करी है। तो जितने भी सारे डब्बे हैं ना भृगु मुझे पकड़ा रहा है।
मिट्टी क्या लाया
और यहाँ पर मिष्टी लेकर के आ गई थी नान खटाई, तो यहाँ पर मैंने भी खा ली है एक, आप भी खा लीजिए।
बताना कैसी? एक मम्मी को खिला दे।
नान खटाई बड़ी अच्छी लगती है। हमारे यहाँ पर गर्मा गर्म नान खटाई बेचने के लिए आते हैं भैया, तो उन्हीं से मिष्टी ने ले ली है।
सीढ़ियों की क्या सीढ़ियों की क्या हालत हो गई है?
और यहाँ पर देखिए सीढ़ियों की हालत क्या ख़राब हो रही है। अगर मैं इसको जमाती नहीं ना रसोई को तो मेरे घर की हालत बड़ी ख़राब थी, इसलिए मैं साथ के साथ सोच रही हूँ पूरा काम जो है फ्री ही कर लूँ। और मिष्टी और भृगु दोनों ही मुझे सामान जो है पकड़ा रहे हैं, तो एक ये अच्छी चीज़ हो गई है, बच्चे थोड़े से बड़े हो गए ना तो ये एक फ़ायदा मिल जाता है कि आप छोटी-छोटी चीज़ें उनसे करवा सकते हैं, नहीं तो खुद से लेने में और जमाने में सोचिए कितनी दिक्कत आती है। और यहाँ पर भृगु इस बड़ी सी चरी को भी लेकर के आ गया है और वो बड़ा क्यूट लग रहा था इसको लेकर के आकर के, और बड़ी हेल्प कर रहा है मेरी। तो यहाँ पर मेरी किचन को मैं अच्छे से जो है सेट कर ही दूंगी।
चलो।
और मिष्टी भी देखिए सारे बर्तनों को देने में लग रही है मुझे।
सो गाइज आप लोगों से अभी मिल रही हूँ मैं शाम के टाइम में। मैंने किचन का काम फ्री करा और उसके बाद मैं इतनी ज़्यादा थक गई सच में। पहले पोछा भी लगाया मैंने, क्योंकि कि मैंने पोछा नहीं लगाया था। और फिर आपको पता ही है कि जब भी हम ऐसे काम करते हैं तो गंदगी तो फैलती है, तो पोछा लगाना ज़रूरी हो जाता है। फिर पोछा लगाया, फिर नहाई हूँ और नहाने के बाद कपड़े सुखाए और सुखाने के बाद मैं ऐसा लेटी हूँ ना, सच में <laughs> मेरी बॉडी दर्द कर रही थी। पर फिर भी जैसे तैसे जो है मैंने अपनी किचन को आज फ्री कर लिया है। फाइनली मैंने जंग जो है जीत ली है। तो मैं आप लोगों को भी दिखा देती हूँ कि अब फाइनली कैसी लग रही है मेरी किचन। तो यहाँ पर अभी दिखाती हूँ आपको मेरी किचन फाइनली।
ये देखिए सारे डब्बे जो है जम चुके हैं अच्छे से, ऊपर वॉलपेपर लग गया है। कुछ कुछ जगह जो है रह गई है क्योंकि वॉलपेपर ही हमारा कम पड़ गया, हमने दिमाग ही नहीं लगाया कि हमको एक्स्ट्रा लाना चाहिए था। और फिर वो जो शॉप थी वो बंद हो गई, आज वो खुली ही नहीं जिससे हम वॉलपेपर लेके आए। तो अब फिलहाल तो अभी यही चिपका दिया है। ये देखिए, ये मैंने आज बड़ी चरी रख दी है क्योंकि के अब, अब मटकी वगैरह की ज़रूरत है नहीं, ठंड आ गई है। और यहाँ पर ये देखिए मैंने ऑयल वाली भी चेंज कर दिया है ये कंटेनर। ये मेरा गैस, और ये खास तौर से ये साइड, ये देखिए जो मेरी बास्केट थी इसको मैंने इस तरह से ना इसका साइड चेंज कर दिया है। पहले ये सीधी रखी हुई थी, इसको इस तरह से रख दिया है मैंने। और यहाँ पे ये है कि खाने वगैरह की चीजें हम रख दो, रोटी वगैरह। आज तो खैर मैंने इडली सांभर बनाए थे। ये देखिए ये है सांभर बचा हुआ और इसमें है कुछ इडलियां। तो ये और इधर दिखा देती हूँ मैं आपको, इधर भी मैंने एक्स्ट्रा जो डब्बे थे वो सब हटा दिए हैं मैंने। और ये और ऊपर सब चीजें, पर हम कितना ही चाहें फिर भी रहती हैं चीजें तो। और ये देखिए हमारे बर्तन स्टैंड, इसमें भी मैंने बर्तन जो है जमा दिए हैं। तो फाइनली कुछ इस तरह से लग रही है अब मेरी किचन, बहुत बढ़िया। तो फाइनली मेरी किचन जो है जम गई है। तो आप लोगों को कैसी लगी कमेंट में बताइएगा। फाइनली मेरी किचन का काम तो फ्री हो गया है, diwali ki safai अभी बाकी है भाई, अभी रूम वगैरह बाकी है। तो किचन को तो मैंने आज फ्री कर दिया है। तो चलिए फिलहाल अपने इस वाले वीडियो को मैं यहीं पर एंड कर देती हूँ। आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक शेयर कमेंट जरूर कर देना। मिलेंगे नेक्स्ट ब्लॉग में। Bye bye, take care, bye bye.